Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. तो ऑल द class 10 स्टूडेंट्स, तो आज से स्टार्ट करें हम अपनी क्लास 10 की इंग्लिश और अभी पढ़ने वाले पहला चैप्टर जिसका नाम है a letter to god. तो भाई चैप्टर शुरू करने से पहले ना सबसे पहले आपका टास्क होगा हर एक इंग्लिश के चैप्टर में मुझे ना कमेंट सेक्शन में ऑथर का नाम बता दीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले लेटर टू गॉड के ऑथर का नाम बताइए और मैं तुम्हें बताती हूँ इस चैप्टर की पूरी स्टोरी डिटेल में। ये चैप्टर ना गाइस बहुत ही इंटरेस्टिंग है और अभी मैं आपको जैसे पढ़ाने वाली हूँ ना पूरा चैप्टर यहाँ आपके माइंड में फिट हो जाएगा, फिर आपको कुछ टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बस एक बार ये वीडियो सुन लो, ये चैप्टर आपको ना अभी नहीं बिल्कुल बूढ़े भी हो जाओगे ना तब तक याद रहने वाला है, ठीक है। और है भी बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर। तो देखो इस चैप्टर में होने क्या वाला है, हम ना काफ़ी कुछ जानेंगे इस चैप्टर के थ्रू जो है लाइफ के बारे में भी। दो कहावतें तुम लोगों ने काफ़ी बार सुनी होंगी, पता है पहली कहावत कौन सी कि किसी चीज़ को शिद्दत से चाहो तो पूरी दुनिया एंड ऑल दैट, पता है ना वो कहावत होती है कि अगर हमें किसी चीज़ में बहुत ज़्यादा फेथ रखें तो कहीं ना कहीं वो ज़रूर हमारे लिए पूरा हो जाता है। पता नहीं पूरा यूनिवर्स कुछ करता है कि वो अकम्प्लिश हो जाता है। और एक और कहावत और सुनी होगी कि भलाई का ज़माना नहीं रहा है। तो काफ़ी कुछ ना इस चैप्टर के थ्रू हमें दिखाई देगा। एंड एक चीज़ और हम सीखेंगे कि जब हम किसी की मदद करते हैं ना तो हमें ये एक्सपेक्ट करके मदद नहीं करनी चाहिए कि हाँ वो हमें थैंकफुल होंगे एंड ऑल दैट। मदद करिए, खुश होकर मदद कर दो एंड uh, भलाई का ज़माना नहीं है। एंड होप और फेथ कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारी लाइफ में कि अगर हम किसी चीज़ में होप रखें, फेथ रखें, सच्चे मन से किसी चीज़ में विश्वास रखें, ये सब आपको इस चैप्टर के थ्रू पता चलेगा। तो ये चैप्टर में है क्या, a letter to god. तो इसमें ना एक इंसान जो एक फार्मर है, ठीक है, उसका नाम क्या है, लेंचो नाम है उसका, ठीक है। ये लैटिन अमेरिका की कंट्रीज होती है ना, तो मैक्सिको टाइप आप मान लो, यहाँ ना यहाँ के लोगों की कहानी है ये लैटिन अमेरिका की। तो ये लेंचो जो है ना, इसकी अपनी कॉर्न की फील्ड है, भुट्टे होते हैं ना कॉर्न, हाँ उसका खेत है इसका। अब क्या होता है, इसने अपनी फसल उगाई और जैसे कि आपको पता है जैसे किसान फसल उगाते हैं, फसल उग जाती है, उसके बाद उन्हें क्या चाहिए होती है, बारिश चाहिए होती है। तो लेंचो को भी एज यूजुअल हर फार्मर की तरह बारिश की इंतज़ार थी। बारिश आती तो है बट क्या होता है अनफॉर्चुनेटली वो बारिश ना ओलों की बरसात में बदल जाती है। ओले देखा है तुमने, वो जब हमारे यहाँ पे भी घर पे कभी कभी मानसून में बारिश आती है फिर वो ओले टीन पे गिरते हैं, हाँ वो उससे भी बड़े बड़े वाले ओले जो होते हैं ना, हेल स्टोन कहते हैं उनको, वो उसकी पूरी फसल बर्बाद कर देते हैं। अब बेचारा लेंचो क्या करे, तो एट द एंड लेंचो क्या करता है, गॉड से मदद मांगता है। तो अभी थोड़ा सा शॉर्ट ओवरव्यू मैंने दे दिया, आप देखेंगे हम गॉड उसकी मदद कैसे करते हैं। तो लेट्स स्टार्ट दिस चैप्टर। तो मैंने थोड़ा सा ओवरव्यू आपको इस चैप्टर का दे दिया है, ठीक है। तो कहानी शुरू होती है हमारी, हमें सबसे पहले बताया होता है कि जो लेंचो है ना उसका घर पता है कहाँ है, बिल्कुल इस पिक्चर को देख लो, ऐसे सी ना एक लो हिल की क्रेस्ट पे। आप कंफ्यूज मत हो ना, लो हिल क्या है क्रेस्ट क्या है, मतलब कि लो वाली जो हिल होती है ना, ज़्यादा ऊंची वाली पहाड़ी नहीं, थोड़ी थोड़ी लो वाली पहाड़ी की ना बिल्कुल टॉप पे, क्रेस्ट क्या बिल्कुल टॉप पे हमारे लेंचो का घर है और आसपास में किसी का घर नहीं है। लेंचो का अकेला घर यहाँ पे बना हुआ है। लेंचो अपनी फैमिली के साथ अपने घर में बहुत आराम से रहता है और लेंचो के घर से व्यू बड़ा अच्छा है, रिवर दिख रही है, लेंचो की फील्ड दिख रही है, पता है किसकी फील्ड, ये देखो ये भुट्टों की फील्ड दिख रही है उसकी, उस पर राइप कॉर्न है, यानी कि बिल्कुल ही ना उसकी फसल पकी हुई होने वाली है और उस पर फ्लावर्स उगाए हैं। और लेंचो पता है क्या है, लेंचो सुबह से अपने घर के बाहर खड़े होके अपनी फील्ड को देख रहा है और उसको पता है कि मेरी फील्ड को बस एक ही चीज़ की ज़रूरत है, वो क्या है, बारिश की।
डाउनपोर की। तो किसान को जैसे पता होता है ना कि अब भाई फसल को तो बस बारिश की ज़रूरत है, वैसे ही लेंचो बहुत मेहनत कर चुका है अपनी फील्ड पे, उसको पता है कि अब मुझे बस एक बारिश की ज़रूरत है। तो वो अपने घर के बाहर सुबह से, मॉर्निंग से ही समझ लो हमारा लेंचो अंकल आ गए हैं और ये सुबह से अपने घर के बाहर नॉर्थ ईस्ट की तरफ देख रहा होता है आसमान में, और इसे लग रहा होता है, एक प्रिडिक्शन करता है, जैसे आज जैसे मौसम बदल रहा होता है तो हम कहते हैं ना अरे आज तो बारिश आ जाएगी। तुम में से काफ़ी बच्चे भी ऐसे प्रिडिक्शन करते होंगे, वो सच हो जाती है बिना वो चेक करे वेदर पे, है ना, कि अरे आज बारिश आएगी और आ भी जाती है। तो लेंचो भी ऐसे ही कहता है कि नॉर्थ ईस्ट की तरफ देख के प्रिडिक्शन करता है कि शायद आज बारिश आ जाएगी, और अपनी वाइफ को बताता है, women we are going to get some water. Women मतलब यहाँ पे अपनी वाइफ को वो कहता है कि अरे लग रहा है आज बारिश आएगी। तो उसकी वाइफ भी क्या कहती है, हाँ वो उनको भी पता है, उनकी वाइफ को भी कितना इंपॉर्टेंट है उनके लिए बारिश आना, जिससे उनकी फसल पक जाए, राइप हो जाए। तो उनकी वाइफ कहती है गॉड विलिंग, जैसे हम कहते हैं ना, जैसे हम कोई अच्छी सी बात बोलते हैं तो सब घर में क्या बोलते हैं, हाँ भगवान की मर्जी हुई तो ऐसा ज़रूर हो जाए, इस टाइप से। तो उनकी म-, जो वाइफ है वो कंफर्म करती हैं। फिर क्या होता है, उनकी वाइफ जो है डिनर बना रही होती है उस समय पे। लेंचो के जो बड़े बेटे हैं, अब थोड़ी थोड़ी डिटेल्स ना, शॉर्ट शॉर्ट डिटेल्स मैं आपको देती रहूँगी, अगर एन सी ई आर टी से चैप्टर रीड करोगे ना तो एक एक बात मैं तुम्हें बता चुकी होंगी, तुम्हें पता चल जाएगा। अब लेंचो के जो बड़े बच्चे थे वो तो फार्म पे उस समय पे काम कर रहे थे और छोटे वाले एज यूजुअल खेल रहे थे इधर उधर। अब बन जाता है डिनर, तो लेंचो की जो वाइफ है वो आवाज़ लगाती है चलो भैया सब खाना खाने के लिए आ जाओ। अब सब डिनर टेबल पे बैठ जाते हैं और सब ना खाना खा रहे होते हैं, और जब खाना खा रहे होते हैं तो वही जो लेंचो की प्रिडिक्शन होती है ना, ये देखो, एंड यहाँ पे आप देख सकते हो आपके लिए नोट्स भी रेडी हो रखे हैं। तो जो लेंचो की प्रेडिक्शन होती है ना गाइस, वो सच हो जाती है। बड़े बड़े माउंटेन्स ऑफ क्लाउड ना, माउंटेन समझ रहे, पहाड़ जितने बड़े बड़े काले बादल आए जो है जब बारिश आती है वैसे वाले बड़े बड़े बादल आ जाते हैं और बड़ी बड़ी बूंदों से बरसात होनी शुरू हो जाती है। लेंचो जो है उसकी प्रेडिक्शन राइट हो गई। तो लेंचो जैसे बारिश होती है तो आप लोग भी घर से बाहर जाते हो ना एक बारी बारिश को ऐसे यूँ जो है उसकी रेन को फील करने के लिए और सॉफ्ट हवा जो चल रही होती है उसको, तो लेंचो भी वो तो और खुश था कि उसकी फसल के लिए भी बारिश हो गई है, तो वो घर से बाहर जाता है वो जो सॉफ्ट एयर थी, ब्रीज थी, उस सबको जो फील करने के लिए, ठीक है, ओके। तो बड़े बड़े माउंटेन्स ऑफ क्लाउड आ जाते हैं, कौन से डायरेक्शन से आते हैं, वहीं नॉर्थ ईस्ट से आते हैं, तो बिल्कुल सही था हमारे लेंचो का प्रेडिक्शन। अब वो उस बारिश को देख के अंदर आता है और कहता है कि ये बारिश नहीं है, ये पता है पैसे बरस रहे हैं, ऊपर से कॉइन्स हैं, ये कॉइन्स समझ गए। बारिश की बूंदों को वो कंपेयर करता है कॉइन से। क्यों करता है, कहता है ये जो बड़े वाले हैं ये टेन सेंट्स है, याद रखना एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है। ये जो बड़ी वाली बूंदें हैं ना ये दस सेंट है, ठीक है, और ये जो छोटी वाली है ये पाँच है। क्यों वो ऐसा कहता है, क्योंकि गाइस उसको तो बहुत उम्मीद थी ना कि बारिश होगी, मेरी फसल अच्छी होगी, फसल कटेगी, बिकेगी, मैं पैसे कमाऊंगा। तो वो इसलिए कहता है कि ये जो बड़े वाले हैं ये टेन सेंट्स है, छोटे वाले पाँच सेंट्स है। लेंचो बहुत ही ज़्यादा सेटिस्फाइड हो गया था और तभी जो है जैसे ही वो सेटिस्फाइड होता है सडनली बहुत तेज़ हवा और बहुत ज़्यादा ना तेज़ वाली वो जो थंडरस्टॉर्म टाइप वाली हवा होती है ना, वो चलनी शुरू हो जाती है, ठीक है। और धीरे ही धीरे वो बारिश हेल स्टोन्स में बदल जाती है। हेल स्टोन अभी मैं आपको पिक्चर दिखाती हूँ, ये देखो आप हेल स्टोन, अच्छा पिक्चर मैं लगा देती हूँ, ठीक है। तो ऐसी बारिश होती है, इतने बड़े बड़े हेल स्टोन्स होते हैं, वो यहाँ फोटो में देखो आप, ठीक है, दिख गई होगी आपको। ऐसे बड़े बड़े ओले जिनको हम कहते हैं ना, वो जो है बरसने शुरू हो जाते हैं। और अब वो सच्ची में सिल्वर कॉइन जैसे लग रहे थे, ऐसा हमें बताया गया कि लेंचो पहले बारिश की बूंदों को कह रहा था ना, क्या कह रहा था वो कि ये कॉइन्स है, वो तो कॉइन्स ऐसे नहीं देखने में नहीं लगेंगी, बट जब वो ओले गिरे तो वो तो सिल्वर कॉइन जैसे ही लगे थे। तो वो तो छोटे छोटे बच्चे थे लेंचो के, वो तो खुश हो जाते हैं, वो जाके उनको जो है ना फ्रोजन पर्ल्स लिखा है, फ्रोजन पर्ल ही तो कहेंगे ओलों को, और क्या कहेंगे, तो वो जो है उनको जो है कलेक्ट करने लगते हैं छोटे छोटे बच्चे। बच्चों को तो मज़ा आ रहा था, अरे भैया कहाँ बर्फ़ के गोले गिर रहे हैं बारिश के साथ में, तो बच्चे तो ऐसे सोच रहे थे, बट लेंचो को समझ में आ गया था भैया प्रॉब्लम हो गई है, क्योंकि अगर ओले बरसने हैं तो आप खुद इमेजिन करो ये जो कॉर्न की फसल है, ये देखो गाइस कॉर्न की फील्ड। तो एक्चुअली में अगर इस कॉर्न की फील्ड पे आप खुद इमेजिन करो, जो मैंने अभी आपको ये हेल स्टोन दिखाया, जब ये सब गिरेंगे तो क्या होगा, ये पूरी फसल ख़राब हो जाएगी। तो इसलिए लेंचो कहता है कि अरे अगर ये ज़्यादा देर तक हुआ ना तो हमारे लिए सही नहीं होगा, ठीक है। लेंचो अंदर से सोच रहा था कि काश ये ना जल्दी से ख़त्म हो जाए, बट ऐसा नहीं होता है। एक घंटे तक ऑलमोस्ट जो है ना एन आवर गिवन है, एक घंटे तक ये बर्फ़ वाले जो हेल स्टोन्स वाले बरसते रहते हैं कि आसमान से, पूरा गार्डन, पूरा हिल, पूरी की पूरी लेंचो की जो फील्ड है ना गाइस, वो भर जाती है। किससे? बर्फ़ से भर जाती है। ऐसा लग रहा था कि उसकी पूरी की पूरी फील्ड जो है उस पर किसी ने यूँ नमक छिड़क दिया हो। तो उसके लिए जो है वो हमारी बुक में एक फ्रेज भी गिवन है, वाइट ऐसी थी वो जैसे कि कवर्ड विद सॉल्ट। फील्ड कैसी हो गई वो बर, जब बर्फ़ वाली बरसात जब ख़त्म हुई एक घंटे के बाद, तो बिल्कुल पूरी की पूरी फील्ड ऐसी थी। ये देख रहे हो आप, यहाँ मैंने पिक्चर भी लगाई है, ये ऐसी लग रही थी जैसे कि पूरे पे नमक छिड़क दिया गया, बट वो नमक नहीं था, वो एक्चुअली में क्या था, वो तो बर्फ़ थे, वो तो हेल स्टोन्स थे, एक भी पत्ता नहीं बचा, कॉर्न के जितने भी फसलें थी सब खराब हो गई, कोई फ्लावर नहीं बचा। और लेंचो अपनी मिडिल ऑफ द फील्ड में जाता है, फील्ड के बीच में जाता है, और उसकी सोल जो थी ना गाइस, वो बहुत ज़्यादा सैडनेस से भर गई थी, वो बहुत अंदर से परेशान हो गया। क्यों क्यों नहीं होगा वो परेशान? उसकी पूरी की पूरी मेहनत जो थी वो ख़राब हो गई थी, और मेहनत तो ख़राब हुई थी, अभी उससे आगे फ्यूचर की भी टेंशन थी कि अगर ये फसल कट के नहीं बिकेगी तो उसके पास पैसे नहीं होंगे, पैसे नहीं होंगे तो वो घर का खर्चा कैसे चलाएगा और वो लोग जो है अपनी लाइवलीहुड मेंटेन कैसे करेंगे। तो उसके ऊपर बहुत सारी जो है इतनी सारी बातें वो सोच रहा होगा। तो उसकी जो सोल थी वो सैडनेस से भर गई थी, और वो वहाँ पे खड़े होकर बोलता है कि a plague of locusts would have left more than this. A plague of locusts मतलब क्या होता है, देखो खेतों में कई बार ना लॉक्टस नाम का ये कीड़ा आता है, इसको मैंने फोटो लगाई है यहाँ पे, इसको हिंदी में शायद मुझे लगता है टिड्डी कहते हैं, ठीक है। तो ये बहुत सारी इकट्ठी झुंड में आती हैं और अटैक कर देती हैं खेतों के ऊपर। तो वो कह रहा है कि अगर ये प्लेग ऑफ लॉक्टस भी होता ना, अगर ये इन्होंने भी अटैक करा होता तो भी शायद कुछ कॉर्न की फसल बच गई होती, बट ये हेल स्टोन्स ने तो हमारे लिए कुछ भी नहीं छोड़ा है, टोटल लॉस हो गया था। और वो क्या डिक्लेयर करता है कि इस साल हमारे पास कोई कॉर्न नहीं होगा, और वो पूरी रात उनके लिए बहुत दुख भरी थी, ठीक है। और जो है जितना भी काम हम लोगों ने करा ना वो नथिंग हो गया। कितनी मेहनत करी होगी उन्होंने पूरी फील्ड को बो करने में, और सब कुछ करने में सारी मेहनत हमारी बेकार हो गई, अब हमें कोई मदद नहीं कर सकता, इस साल तो हम भूखे रह जाएंगे, ऐसा सोचता है हमारा लेंचो। बट फिर भी गाइस, जैसे मैंने आपको कहा था ना, हमें कभी अपनी उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए, होप वर्ड में बहुत ताकत होती है। तो वो जो लेंचो था हमारा, उसके मन में अभी भी एक उम्मीद थी, वो क्या थी? हेल्प फ्रॉम गॉड, ठीक है। तो लेंचो का ना बहुत विश्वास था गॉड पे, ठीक है। उसने हमेशा से ही अपनी लाइफ में भगवान के हिसाब से ही उसने सारे काम करे, आप एक तरीके से कह सकते हो गॉड के हिसाब से सही और गलत की पहचान उसने करी, उसको बहुत फेथ था गॉड पे। तो उसको लगा कि भगवान ना मेरी मदद भी करेंगे, कोई और मेरी मदद नहीं करेगा, भगवान तो ज़रूर मेरी मदद करेंगे। वो ये भी सोचता है अपने आप को कंसोल करने के लिए, पता है वो क्या सोचता है, अरे ऐसा थोड़ी होता है कोई भूख से नहीं मरता है, नहीं मरता कोई भूख से। और वो सोचता है कि क्या होगा, मैं ना भगवान से मदद मांगूंगा। एंड जैसे कि हमें बताया बुक में कि लेंचो बहुत ही ज़्यादा मेहनती आदमी था, he was an ox of a man. ये इंपॉर्टेंट फ्रेजेस हैं जो मैं आपको बता रही हूँ, जो डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन फॉर्म में आ जाते हैं, that Lencho was a ox of a man, ठीक है। ऑक्स ऑफ अ मैन मतलब बहुत मेहनती था, ऑक्स पता है ना आपको कितनी मेहनत करता है ऑक्स, ठीक है। तो वैसे ही लेंचो भी बहुत मेहनत करता था, बट देखो तब भी उसे लिखना आता था, ठीक है। तो वो जो है अभी जब संडे आता है, फॉलोइंग संडे को लेंचो डिसाइड करता है कि अब ना मैं गॉड को लेटर लिखूंगा, अपनी सारी परेशानी बताऊंगा और उसको खुद ही जाके ना पोस्ट ऑफिस में मेल करके आऊँगा एंड भगवान से मदद मांगूंगा। तो लेटर लेता है लेंचो और ना भगवान जी के लिए लेटर लिखना शुरू कर देता है। तो वो अपने लेटर में लिखता है, किस समय लिखता है, डे ब्रेक के टाइम पे, यानी कि प्रातःकाल के टाइम पे, डॉन के टाइम पे जो है सुबह सुबह जो है अपना लेंचो लेटर लिखता है और उसमें लिखता है कि भगवान अगर आप मेरी हेल्प नहीं करेंगे तो इस साल मैं और मेरी फैमिली जो है भूखी रह जाएंगी, तो उसके लिए मुझे सौ पेसोस की ज़रूरत है। पेसोस का इस करेंसी है लैटिन अमेरिका की कंट्रीज़ की, जैसे हमारे यहाँ रुपीज़ है ना हमारी करेंसी, ठीक है, वैसे ही लैटिन अमेरिका की कंट्री की करेंसी क्या है, पेसोज है, ठीक है। तो वो कहता है मुझे सौ पेसोज की ज़रूरत है, किस लिए, एक तो कि मैं अपने घर वालों का जो है पेट पाल सकूँ, यानी कि मैं लाइवलीहुड मेंटेन कर सकूँ, खर्चा चला सकूँ, और साथ ही के साथ अगले बारी की फील्ड को सो कर सकूँ, कि मैं नई फसल उगा सकूँ, उस सब के लिए मुझे सौ पेसोज चाहिए। एंड हेल स्टॉर्म ने मेरी सारी की सारी फील्ड बर्बाद कर दी है, ऑल that, ये सब वो लिख देता है अपने उस लेटर के अंदर। और लेटर के ऊपर पता है वो क्या लिखता है, जैसे मैंने यहाँ पे थोड़ा अपने आप से बनाया है, तो वो लेटर के एनवेलप के ऊपर लिख देता है टू गॉड, यानी कि भगवान के लिए, और खुद जाता है और जाके उसको पोस्ट ऑफिस में जाके जो है ना वो मेल बॉक्स के अंदर जो है डाल देता है उस लेटर को। उसके ऊपर स्टैम्प भी लगाता है, ऑब्वियसली स्टैम्प तो लगाना ही पड़ेगा, तो पोस्ट ऑफिस जाके उस पर स्टैम्प लगाता है और उसको मेल बॉक्स में डाल देता है। अब हमारा नेक्स्ट सीन शुरू होता है पोस्ट ऑफिस में। अब भाई पोस्ट ऑफिस का एक पोस्टमैन जो था ना उसको वो लेटर दिखता है, वो बड़ा हंसता हंसता अपने बॉस के पास जाता है, यानी कि पोस्ट मास्टर के पास कहता है ये क्या सा एड्रेस है गॉड का, ये तो पता ही नहीं सर हमारे को। हंसता हुआ जाता है वो कि ऐसा कौन है जिसने गॉड को लेटर लिखा है। तो वो पोस्ट मास्टर के हाथ में ये लेटर देता है और पोस्ट मास्टर कैसे ऐसी मोटू से हैं, फैट और एमिएबल, यानी कि बहुत ही फ्रेंडली टाइप के ना क्यूट से इंसान है ये, ठीक है। तो वो भी ज़रा उस लेटर को खोल के देखते हैं और बड़े हैरान हो जाते हैं। जैसे मैंने आपको कहा ना, वो हैरान हो जाते हैं क्या देख के कि भाई तुम्हें भी जब चैप्टर का नाम सुनोगा लेटर टू गॉड तो लगा होगा अरे यार हमने कभी ये ट्राई क्यों नहीं करा प्रॉब्लम में कि भगवान जी को लेटर लिख दे, चलो व्हाट्सएप ही कर देते हैं, कुछ ऐसा तुमने भी सोचा होगा, या हमने क्यों नहीं ट्राई करा भगवान जी से हेल्प मांगने को, कहते तो रहते हैं हम भी लेटर लिख देंगे। तो वैसा ही ना बिल्कुल ये पोस्ट मास्टर ना हैरान हो जाते हैं कि भाई ये क्या, इतना फेथ है इस इंसान में कि इसको ने जो है भगवान को लेटर लिख दिया, starting up correspondence with God, यानी कि भगवान जी से जो है वो क्या लिख रहा है, उसने मजाक नहीं उड़ाया, उसने उसकी उम्मीद पे, उसको उसकी फेथ पे इतना ज़्यादा उसको आप कह सकते हो अच्छा फील हुआ और उसको हैरानी हुई कि यार मेरे पास ऐसा फेथ क्यों नहीं है कि मैंने कभी भगवान को लेटर नहीं लिखा। तो वो डिसाइड करता है कि भैया मैं ना इस लेटर का आंसर करूंगा, यानी कि मैं खुद इस लेटर का आंसर करूंगा। तो पोस्ट मास्टर डिसाइड करता है कि वो ना अब लेटर को ओपन करेगा, रीड करेगा और भैया उसका रिप्लाई भी करेगा। तो पोस्ट मास्टर जैसे ही लेटर को पढ़ता है उसे समझ में आ जाता है कि इस लेटर को किसी और चीज़ की भी ज़रूरत है, सिर्फ गुडविल, इंक और पेपर की जरूरत, यानी कि कुछ ऐसा प्यारे से रिप्लाई की ज़रूरत नहीं है कि वो उसको कंसोल कर देगा, नहीं, क्या ज़रूरत थी गाइस, पैसों की भी ज़रूरत थी। बट पोस्ट मास्टर ने जो कहा था भैया वो तो पूरा करना ही है। अपना मिशन बना लेते हैं पोस्ट मास्टर जी क्या कि चाहे इसको पैसे इकट्ठे करके देने हो मैं ज़रूर करके दूंगा। और पूरे के पूरे जो पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज़ थे वो सब अपनी स-, जो है उसके अंदर कॉन्ट्रीब्यूशंस देते हैं। पोस्ट मास्टर जी खुद अपनी सैलरी में से कॉन्ट्रीब्यूशन देते हैं। पोस्ट मास्टर के जो फ्रेंड्स थे ना आसपास के लोग, वो भी as a act of charity ना कि चलो चैरिटी के लिए, यानी कि भला करने के लिए उनका सब लोग अपनी तरह से थोड़ा थोड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन करते हैं लेंचो की मदद करने के लिए। तो देखा कितना अच्छा इनिशिएटिव लिया हमारे पोस्ट मास्टर जी ने। बट देखो कितना भी वो कर लेते, सौ पैसों की रकम ना वो सब इकट्ठे नहीं कर पाए, ठीक है, बहुत ज़्यादा थी, तो वो लिटिल मोर देन हाफ इकट्ठे कर लेते हैं। गेस कर सकते हो सौ में से लिटिल मोर देन हाफ कितना होगा, बता दो, अभी आगे तो हमें पता चला है। जिनको पता है लिटिल मोर देन हाफ मुझे कमेंट्स में बताओ। तो वो लिटिल मोर देन हाफ इकट्ठा कर लेते हैं और एक लेटर एक एनवेलप में डाल देते हैं और साथ में पता है उसके ऊपर क्या लिख देते हैं, गॉड। बस जो पोस्ट मास्टर है ना, अब रिप्लाई में लेटर में ही नहीं लिखते हाँ मैं गॉड हूँ और ये वो, नहीं, कुछ नहीं लिखते हैं, बस पैसे डाल देते हैं लिटिल मोर देन हाफ, जो आप मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन में कितने हैं, लिटिल मोर देन हाफ जो है ना सौ पैसे उसके वो डाल देते हैं उसके अंदर एनवेलप के अंदर, और उसके ऊपर गॉड लिख देते हैं, ठीक है। अब उन लोगों को बहुत अच्छे से फील हो रहा होता है कि अरे भैया हमने इतना अच्छा काम करा है। अब थोड़े दिनों बाद यानी कि संडे को लेंचो आता है, जल्दी आ जाता है, लेंचो को तो बहुत जल्दी थी, भैया मुझे अपने लेटर लेने जाना है, तो लेंचो भैया आप उसका डिटर्मिनेशन देखो, लेटर लेने भी गया है, उसको मतलब कि पूरी उम्मीद थी कि हाँ भगवान मेरी मदद ज़रूर करेंगे। तो इस तरीके से जो पोस्ट मास्टर है ना वो सिर्फ गॉड लिख देते हैं उसके ऊपर, लेटर के ऊपर। ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है पोस्ट मास्टर ने क्या लिखा था, लेंचो ने क्या लिखा था, तो पोस्ट मास्टर से सिग्नेचर कर देते हैं गॉड के नाम से। और जो है अब लेंचो आता है और पोस्टमैन पोस्टमैन था ना खुद जाके लेंचो को जाके वो लेटर पकड़ाते हैं, ठीक है।
तो वो जो था ना।
तो आप पोस्टमैन की भी समझिए कि उन सब ने मिलकर एक गुड डीड करी थी ना, एक अच्छा काम करा था, वो बहुत सब कंटेंट थे, सेटिस्फाइड थे, तो वो खुद जाके ना लेंचो के हाथ में वो लेटर देते हैं। और पीछे से ना वो जो पोस्ट मास्टर है ना वो ऑफिस में से देख रहे होते हैं लेंचो के रिएक्शन, क्योंकि उन्होंने ही तो वो इतना अच्छा काम करा था, तो वो देखना चाह रहे थे कि लेंचो का कैसा रिएक्शन होगा। तो वो लेंचो को अपने ऑफिस में से देख रहे थे और लेंचो भैया अब लेटर को ओपन करता है और लेंचो जैसे ही लेटर आता है ना उसके पास, लेंचो को कोई ऐसा सरप्राइज़ नहीं लगता भाई, मतलब थोड़ा सा तो सरप्राइज़ लगेगा कि भाई गॉड को लेटर लिखा है और रिप्लाई भी आ गया। बट लेंचो को इतना फेथ था, देखो उसके फेथ की तो हमें बहुत ज़्यादा सीख लेनी चाहिए, उसको इतना भरोसा था भगवान पे, गॉड पे, कि उसको बिल्कुल सरप्राइज़ नहीं लगा, उसको पूरा यकीन था कि हाँ मुझे रिप्लाई मिलेगा। अब वो जो है लेटर ओपन करता है और जैसे ही लेंचो लेटर ओपन करता है वहाँ से सब पोस्ट मास्टर देख रहे हैं अपने ऑफिस में से, ठीक है। वो जैसे ही लेटर ओपन करता है गाइस उसकी ना गुस्सा आ जाता है उसको। गुस्सा क्यों आता है, वो पैसे काउंट करता है। अब वो पैसे कितने थे अब बताती हूँ मैं आपको। लिटिल मोर देन हाफ मतलब वो सत्तर पैसों थे, यानी कि सेवेंटी पैसों थे।
पोस्ट मास्टर और सब लोग मिलके सेवेंटी पैसों इकट्ठे कर पाए थे, सौ पैसों वो नहीं कर पाए थे, तो उन्होंने सेवेंटी पैसों दे दिए। बट लेंचो को गुस्सा आ रहा था, उसे लगता है अरे भगवान जी से गलती तो नहीं हो सकती, गॉड से गलती थोड़ी हो सकती है कि मैंने सौ मांगे उन्होंने सत्तर दे दिए, और ना ही वो मुझे डिनाई करेंगे जो मैंने मांगा है उस पर। उसको गुस्सा आ जाता है। अब लेंचो क्या करता है, लेंचो जाता है वहाँ पे पब्लिक राइटिंग डेस्क पे, वो लेकर आता है पहले पेपर और पेन, ठीक है, और बैठ के एक लेटर लिख रहा होता है। और जब वो वो लिख रहा होता है तो उसकी जो आईब्रोज होती है वो फ्राउन हो जाती है, जैसे तुम गुस्से में होते हो ऐसी शक्ल बनाते हो ना, ऐसी गुस्से में लेंचो ऐसे ही वो एक लेटर लिखता है, ठीक है, उस लेटर पे स्टैंप लगाता है, ऐसे फिस्ट से बंद करता है और उसे मेल बॉक्स में डाल देता है और चला जाता है वहाँ से अपने सत्तर पैसों लेके। अब पोस्ट मास्टर जी आते हैं देखने के लिए, अरे भैया क्या लेटर डाला है। वो पोस्ट मास्टर खुद वो फैट एंड एमिएबल वाले ना, वो खुद मेल बॉक्स में से वो लेटर निकालते हैं और वो लेटर को ओपन करके पढ़ते हो, तुम शॉक हो जाओगे उस लेटर में क्या लिखा था। तो देखो लेंचो ने एंड में जो लेटर लिखा उसमें क्या लिखा था, उसमें लिखा था गॉड जितना मनी मैंने आपसे मांगा था उसमें से आपने तो सिर्फ मुझे सेवेंटी पैसों ही भिजवाए, मेरे पास तो सेवेंटी पैसों ही आए हैं, ठीक है, रीच्ड मी मतलब जितना मैंने आपसे मांगा था ना उसमें से सिर्फ सत्तर पैसों ही मेरे पास आए हैं, मुझे जल्दी से बाकी के पैसे भेज दीजिए क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। But don't send it to me through mail, but अब की बार पोस्ट ऑफिस से मत भेजना, मेल के थ्रू मुझे पैसे मत भेजना, क्योंकि ये जो पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज़ है these are a bunch of crooks. Crooks मतलब होता है यानी कि ये चोर हैं, इन्होंने मेरे साथ ब्लफ करा है, समझ गए आप। तो गाइस यहाँ ये चैप्टर आपका एंड हो जाता है, इससे आगे हमें नहीं बताया गया कि आप पोस्ट मास्टर को कैसा फील हुआ, आप खुद इमेजिन करिए पोस्ट मास्टर को कैसे फील हुआ होगा। यहाँ पे ये चैप्टर खत्म। तो बेसिकली लेंचो को क्या लगता है कि ये जो पोस्ट मास्टर और ये पोस्ट ऑफिस के जितने भी लोग हैं इन्होंने मेरे जो बचे हुए पैसे हैं ना वो चुरा लिए होंगे, और वो जो है गॉड को लिखता है कि आपकी बार मेरे बचे हुए पैसे भी भिजवा दो, बट पोस्ट से मत भिजवाना क्योंकि ये तो क्रूक्स है, ठीक है। तो यहाँ पे ये लेटर हमारा यानी कि लेटर टू गॉड ये चैप्टर एंड हो जाता है। और इस चैप्टर से हमने काफ़ी कुछ सीखा। क्या, जैसे मैंने आपको बताया था, अब कई बच्चों को तो सुन के ये भी लगा रहे भलाई का ज़माना ही नहीं है, पोस्ट मास्टर ने सबने मिलके इतनी मेहनत करी, वो इतने खुश थे कि अरे भैया लेंचो खुश होगा, वो लेंचो की खुशी देख के भी सेटिस्फाइड हो जाते हैं। बट नहीं, ऐसा कहा जाता है कि अगर आप किसी की मदद करें ना तो बस मदद करें और भूल जाएं, रिएक्शन मत एक्सेप्ट कीजिए। तो ये चीज़ हमें बहुत बढ़िया सीखने को मिलती है इस चैप्टर में, और ये सब बातें हमने इस चैप्टर से सीखी। तो आई होप ये चैप्टर अब तुम्हारे को ना बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर तुम्हारे दिमाग में पूरा सेट हो गया होगा। तो इस चैप्टर के थ्रू गाइस मैंने आपको इस चैप्टर की पूरी स्टोरी भी बता दिया और एनसीईआरटी की एक एक लाइन आपकी कवर हो गया। जो भी एनसीईआरटी का इंपॉर्टेंट फ्रेज है, लाइन्स है, जहाँ से आपके क्वेश्चन आंसर्स बन के आ सकते हैं, each and every details of the chapter अब आपको मिल चुकी हैं। अब आपको ये चैप्टर पूरे अच्छे से आता है। अब बस आपको क्या करना है, इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स को प्रैक्टिस करना है, जो मैं आपको आगे की वीडियोज़ में करा दूंगी, और जो है रेडी हो जाना अपने इंग्लिश के एग्जाम के लिए, ठीक है। तो अभी अगर आपको इस चैप्टर के नोट्स चाहिए ना तो आप लोगों को क्या करना है, मेरी INSTAGRAM आईडी का लिंक गिवन है, वहाँ पे मैं सभी चैप्टर्स के नोट्स अपलोड करती हूँ, क्वेश्चन आंसर अपलोड करती हूँ, एसएसटी के भी, साइंस के भी, इंग्लिश के भी, जाके आप वहाँ से एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। अगर आप INSTAGRAM यूज़ नहीं करते हो तो कमेंट सेक्शंस के अंदर आप चेक कर सकते हो, मैं काफ़ी सारे जो शॉर्ट समरीज होती है कमेंट सेक्शन में भी जो है पिन कर देती हूँ, सो दैट आप वीडियो देखते देखते भी अपना रिविजन कर लो। और जो है बाकी इंग्लिश की प्लेलिस्ट गिवन है, एसएसटी की प्लेलिस्ट गिवन है, जो चैप्टर पढ़ना है जल्दी से पढ़ो, कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट्स करते रहो। तो विद दिस बाय बाय, take best of luck. यहाँ हमारा पहला चैप्टर कंप्लीट हो गया है a letter to god, जिसके राइटर कौन है, जी एल फ्यूनेटिस। आई होप आप सब लोगों ने मुझे कमेंट सेक्शन में बिल्कुल सही आंसर बताया होगा। तो with this bye bye, take best of luck, मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो।